जी नमस्कार साथियों, welcome to our YouTube channel Dhairya study point. Friends, आज की वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं इतिहास का जो सिलेबस है, सेकंड सेमेस्टर में कौन सी बुक चलेगी, उसका क्या सिलेबस रहने वाला है, क्योंकि Rajasthan University के जो रेगुलर स्टूडेंट है, बीए पार्ट फर्स्ट के जो रेगुलर स्टूडेंट है, उनका एग्जाम हो चुका है सेमेस्टर फर्स्ट का हिस्ट्री का। अब उनके लिए second semester में कौन सी बुक चलेगी उस पर बात करेंगे, और जो नॉन स्टूडेंट है उनके लिए भी आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि उनके तो दोनों सेमेस्टर एक साथ लग रहे हैं। तो स-, फर्स्ट सेमेस्टर में जो बुक चलती थी, जो सिलेबस चलता था, वो सारी सारी चीज़ें मैंने पहले डिस्कस कर ली थी, और मैंने ये बोला था आपको कि जैसे ही सेकंड सेमेस्टर की रेगुलर वालों के एग्जाम, अ, के कुछ दिनों पहले मैं डालूंगा, तो अभी सेकंड सेमेस्टर की एग्जाम नहीं लग रही है, लेकिन सिलेबस देखकर आपको पढ़ाई जारी रखनी है। और नॉन स्टूडेंट हो के तो दोनों साथ में लगेंगे, तो दोनों के लिए आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि रेगुलर और नॉन दोनों का सिलेबस है एक है, एग्जाम पैटर्न एक है, बस थोड़े अंकों में इनके मिड टर्म में एग्जाम होता है, इनके डेढ़ सौ अंकों का पेपर आ जाता है। तो आपके सामने दिख रहा है सिलेबस है सेमेस्टर फर्स्ट और सेमेस्टर सेकंड। तो फर्स्ट का तो मैंने पहले बता दिया था, चलो आगे बढ़ते हैं। ये इंग्लिश में है, इसको है ना जो मैंने हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया था उसको भी मैं आगे बताने वाला हूँ। तो ऊपर दिख रहा है आपको सेकंड सेमेस्टर क्रेडिट सिक्स, इसका मतलब क्या है, यानी एक क्रेडिट में पच्चीस अंक होते हैं, तो पच्चीस गुणा छः यानी एक सौ पचास अंकों का ये पूरा पूरा पेपर होने वाला है, जिसमें आप सबको पता है रेगुलर स्टूडेंटों को कि मिड टर्म उनका है ना जो तीस अंकों का मिड टर्म एग्जाम होता है और एक सौ बीस अंकों का आपका पेपर आता है। लेकिन नॉन स्टूडेंटों की बात करेंगे तो ये मिड टर्म एग्जाम के जो अंक है वो इसी में जुड़ जाएंगे, डेढ़ सौ अंकों का आपका पेपर होने वाला है। पेपर का नाम आपके सामने दिख रहा है, है वो history of modern world, यानी आधुनिक विश्व का इतिहास आपकी ये सेकंड बुक चलने वाली है। पहले क्या होता था कि राजस्थान का इतिहास चलती थी, बहुत सारे स्टूडेंटों को कंफ्यूज है, वो राजस्थान के इतिहास की बुक मत खरीद कर लेके आ जाना, ये बुक है ना जो बदल चुकी है, पिछली बार चलती थी राजस्थान का इतिहास, अब इन्होंने बदल दिया है, ठीक है। तो अब इन्होंने ये लागू कर दिया है सेमेस्टर सेकंड में, तो ये बुक खरीद लेना या फिर आप वैसे पढ़ना चाहते हो वैसे पढ़ लेना। ये कुछ टर्म्स दे रखे हैं इन्होंने, इसमें चार यूनिट रहने वाली है। फर्स्ट यूनिट ये है, तो फर्स्ट यूनिट का सिलेबस देख लेते हैं। हिंदी, अ, हिंदी ट्रांसलेट मैंने कर दिया है। तो यूनिट फर्स्ट में क्या रहने वाला है, पुनर्जागरण और आधुनिक युग की शुरुआत, किस प्रकार पुनर्जागरण हुआ पूरे विश्व में, यानी पूरे विश्व का, यानी विश्व स्तर पर क्या चीजें हुई, वो सारी सारी चीजें इस पेपर में आपको देखने को मिलेंगी। पुनर्जागरण, आधुनिक युग की शुरुआत किस प्रकार हुई, ये सुधार और प्रतिसुधार आंदोलन चला था, इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। आर्थिक परिवर्तन, इकोनॉमिक चेंजेस क्या-क्या हुए, यानी आर्थिक परिवर्तन क्या-क्या देखने को मिले आपको, सामंतवाद से पूंजीवाद तक किस प्रकार परिवर्तन हुए, अमेरिका यानी अमेरिकन जिसे बोलते हैं अपन, और भी है इसमें, ये इंग्लिश में है, ठीक है।
इसमें टोटल चार यूनिट हैं, प्रत्येक यूनिट से बड़े बड़े दो क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, और छोटे क्वेश्चन भी आएंगे। यानी फर्स्ट पेपर में जो पैटर्न था ना वो का वो पैटर्न रहने वाला है। फर्स्ट पेपर में आपने देखा कि दो दो अंकों के क्वेश्चंस भी आए थे, दस दस अंकों के भी आए और बीस बीस अंकों के क्वेश्चंस भी आए, वैसे ही इसमें भी आने वाले हैं, वो का वो पैटर्न चलने वाला है। तो टोटल चार यूनिट इसमें दे रखी हैं। तो फर्स्ट यूनिट में हमने काफ़ी कुछ पॉइंटों पर बात कर ली, अब इस पर और बात कर लेते हैं। इसकी जो हिंदी ट्रांसलेट है वो मैंने कर दिया है, ठीक है। फर्स्ट यूनिट में और क्या पढ़ना है आपको, क्रांति के कारण, प्रकृति और परिणाम। विश्व स्तर पर बहुत सारी क्रांतियां हुई फ्रेंड्स, और उनके कारण क्या क्या रहे आखिरकार भी, और उनकी प्रकृति क्या रही और उनके आखिरकार में परिणाम क्या निकले। क्योंकि कोई भी चीज गठित होती है तो उसके कुछ कारण होते हैं, उसके कुछ परिणाम होते हैं। जैसे फ्रांस की क्रांति आप बार बार पढ़ते हो तो उसके कारण क्या रहे वो पढ़ना है। मुख्य घटनाएं और उनके प्रभाव, नेपोलियन बोनापार्ट किस पर, उसका है ना उत्थान किस प्रकार हुआ और उसका पतन किस प्रकार हुआ, क्योंकि कोई भी चीज होती है उसकी उन्नति भी होती है और वो पतन भी होती है, वो गिरता भी है। तो फर्स्ट यूनिट में तो आपको ये सारी सारी चीजें पढ़नी पड़ेंगी। तो दो बड़े क्वेश्चन इसमें से निकल कर आएंगे बीस बीस अंकों के, ये ठीक है, हथवा में आएंगे जिसमें से आपको एक करना होगा। यूनिट सेकंड की बात कर लेते हैं। यूनिट सेकंड में औद्योगिक क्रांति आप पढ़ते हो जिसकी शुरुआत लंदन से हुई थी। कारण पढ़ोगे, प्रक्रियाएं और प्रभाव। यूरोप में 1830 और 1848 की क्रांति आपको पढ़नी पड़ेगी जो यूरोप में घटित हुई। 19वीं सदी में राष्ट्रवाद का उदय, ठीक है। इसके बाद में बिस्मार्कवादी कूटनीति, गठबंधन की प्रणाली के विशेष संदर्भ में जर्मनी और इटली का राष्ट्रीय एकीकरण किस प्रकार हुआ, रूढ़िवाद का युग, जापान का आधुनिकीकरण किस प्रकार जापान का आधुनिकीकरण हुआ, वो सारी सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी। तो सेकंड सेमेस्टर में आपको ये सारी सारी चीजें पढ़नी पड़ेंगी। इसमें सिर्फ दो क्वेश्चन बनेंगे अथवा में एक क्वेश्चन आपको करना होगा। आगे बढ़ते हैं। सेकंड यूनिट आपके सामने दिख रही है, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद का विकास। इसमें साम्राज्यवाद किस प्रकार फैला और उपनिवेशवाद, एशिया और अफ्रीका के देशों के विशेष संदर्भ में नई दुनिया का शोषण। नई दुनिया किसे बोला जाता है? जो विकासशील देश हैं उनको नई दुनिया बोला जाता है। जैसे एशिया में बहुत सारे देश हैं, अफ्रीका में बहुत सारे देश हैं, इनका बुरी तरीके से किस प्रकार शोषण हुआ आपने देखा। एशिया में बहुत सारे देश थे जिनका जो ब्रिटेन था उनके ये एशिया के बहुत सारे देश गुलाम थे, जिसमें से अपन भारत के लोग भी गुलाम थे। तो उनका किस प्रकार शोषण हुआ वो बताना है, इसमें पढ़ने को मिलेगा। अफ्रीका, अफ्रीका में बहुत सारे देश ऐसे हैं जिन पर ब्रिटेन का अधिकार था, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बहुत सारे देश एशिया के और अफ्रीका के स्वतंत्र हो गए, क्योंकि ब्रिटेन को बहुत सारे यानी बहुत सारी हानि हो गई थी इस जो सेकंड वर्ल्ड वॉर था उसमें। तो ये सारी सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी, किस प्रकार शोषण हुआ नई दुनिया का। नई दुनिया में विकासशील देश आते हैं जो अभी अभी उठने का प्रयास कर रहे हैं, जैसे भारत में, भारत भी है उसमें, अफ्रीका भी बहुत सारे देश हैं। इसके बाद में चीन में यूरोपीय साम्राज्यवाद की प्रकृति, यानी यूरोप भी, चीन भी तो गुलाम रहा है ना यूरोप में ब्रिटेन का, तो यूरोप ये यानी ब्रिटेन तो यूरोप का ही तो था ना देश एक प्रमुख, तो वहाँ के लोग एशिया और अफ्रीका के देशों को बुरी तरीके से गुलाम बनाया। तो यूरोप में किस प्रकार यूरोपियों का शासन रहा वो इसमें पढ़ना पड़ेगा। चीन में 1911 की क्रांति, सन यात सेन के सिद्धांत, ये प्रमुख व्यक्ति है, ठीक है, तो इसके समय क्रांति हुई थी वो पढ़ना पड़ेगा। 1917 की रूसी क्रांति आपको पढ़नी पड़ेगी, महान आर्थिक मंदी और पुनर्प्राप्ति, तो आर्थिक महामंदी आई थी उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा विश्व स्तर पर। इटली में फांसीवाद क्या है और जर्मनी में नाजीवाद, ये दो विचारधाराएं चली, तो थर्ड सेमेस्टर में ये सारी सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी। फिर इसके बाद में इसमें दो क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है, अथवा में दो क्वेश्चन आएंगे, एक करना पड़ेगा। अगली जो यूनिट आपके सामने है यूनिट फोर, इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा विश्व स्तर पर द्वितीय विश्व युद्ध के कारण, सेकंड वर्ल्ड वॉर, कारण क्या थे, परिणाम क्या थे, ये, ये एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, कारण परिणाम, बहुत मजा आता है। संयुक्त राष्ट्र संगठन के उद्देश्य से, संयुक्त राष्ट्र संगठन कौन कौन से, जैसे यूएनओ, यूएनओ को पढ़ना पड़ेगा, उसके क्या उद्देश्य हैं, आखिरकार में उसको क्यों लाया गया, विश्व स्तर पर यूएनओ की स्थापना क्यों की गई। उपलब्धियां और सीमाएं, उन्नीस सौ उनचास की चीनी क्रांति, नागरिक अधिकार आंदोलन, मार्टिन लूथर किंग और मैलकॉम एक्स, महिला आंदोलन, मुद्दे और बहस, शीत युद्ध की राजनीति, शीत युद्ध के बाद का आदेश, तो ये शीत युद्ध भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत लंबे समय तक चला था, 1945 से 1945 से 1990 के बीच में ये युद्ध चला था। ये युद्ध बोलचाल का युद्ध था, ऐसा नहीं था कि गोले दाग दिए, ये नहीं था, यह अमेरिका और रूस के बीच में चला था, तो बहुत लंबे समय तक चला ये, इसलिए इसको शीत युद्ध कह दिया गया। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, आशा करता हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। बढ़िया तरीके से मैंने आपको सिलेबस समझाया है, फिर भी यदि कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख देना। आगे आपके सिलेबस की जो भी वीडियो आने वाली है वो समय से मिले आपको, इसलिए आप एनर्जी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को दबा दो, अपने दोस्तों में शेयर करो। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.